हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं readingcampaign की Activitysheet, जो कि आपकी कौन सी है, 44 नंबर की और class 6 की। आज की डेट है 11/3/2022। यहाँ आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इसे स्टार्ट करने से पहले बता दूँ कि आप सभी डेली वीकली मंथली बहुत सारे प्राइज दे सकते हो। बस उसके लिए वीडियो को लाइक कर लिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, फुल वीडियो वॉच करके कमेंट कर दो और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर कर दो। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। देखते हैं बच्चों इसमें क्या दिया गया है। तो बच्चों इसकी थीम है एक भारत, ठीक है, समृद्ध Bharat. Different languages are spoken in our Indian country. हमारी जो कंट्री इंडिया है इसमें बहुत सारी लैंग्वेजेस स्पोक करी जाती हैं, बोली जाती हैं। This diversity unique feature of India, और यही डाइवर्सिटी जो है एक यूनिक फीचर है इंडिया का। People speaking different language in live in small town, ठीक है, एक छोटे से टाउन के अंदर जो रहने वाले पीपल्स हैं कौन कौन से लैंग्वेजेस स्पीक करते हैं इसके बारे में नीचे एक बार ग्राफ दिया गया है और जिसके बारे में आपको एनालिसिस करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है पहला question, which language, which of the following questions based on bar graph. ये क्वेश्चंस बार ग्राफ के पर बेस्ड हैं। Which language is spoken most, सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली लैंग्वेज कौन सी है? तो आप देखोगे हिंदी 7,500 लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका आंसर, पहले का इसका आंसर हो जाएगा हिंदी, ठीक है। इसके बाद विच लैंग्वेज स्पोक लीस्ट, सबसे कम कौन सी बोली जाती है? तो आप देखोगे तमिल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तमिल सबसे कम हो जाएगा। इसके बाद find the total number of people speaking Marathi, Punjabi, Tamil, Urdu. तो मराठी, पंजाबी, तमिल और उर्दू, मराठी, पंजाबी, तमिल और उर्दू को बोलने वाले लोगों की संख्या कितनी है? तो आप देखोगे जो मराठी है वो 2500 लोग बोलते हैं। जो आपकी पंजाबी है उसे कितने बोलते हैं, उसे बोलते हैं बेटा 4,500 लोग। आप यहाँ पर अब देखोगे तो 4,500 लोग बोलते हैं। तो बेटा 4,500 लोग पंजाबी बोलते हैं, तमिल 2000 लोग बोलते हैं और जो आपकी ये है उर्दू ये 3,500 लोग बोलते हैं। तो आप जोड़ोगे इसको तो आपका कुल आंकड़ा कितना बनेगा, 15 का एक हासिल गया ऊपर एक, दो और छः एक सात, सात और नौ और बारह, यानी 12,500 इसका आंसर हो जाएगा। और ये क्या हो जाएगा आपका उत्तर हो जाएगा तीसरे का। तो इसे पूरा आप यहाँ से यहाँ तक क्या कर लोगे, नोट डाउन कर लोगे थर्ड वाले के लिए। इसके बाद बोला गया most people speak Hindi than English, यानी कि कितने ज़्यादा लोग हिंदी बोलते हैं इंग्लिश से। तो भाई आप देखोगे 7,500 लोग जो है हिंदी बोलना पसंद करते हैं और जो आपका ये जो है, ठीक है, इंग्लिश का खाली 6,000 लोग बोलते हैं। तो उसमें से माइनस कर दोगे 1500 आंसर आ जाएगा और ये आंसर हो जाएगा चौथे का। ये पूरा आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। अगला क्वेश्चन बोला गया है what is the total, ठीक है, number of people in city. City के अंदर टोटल नंबर ऑफ पीपल कितने हैं? तो आप देखोगे कि 2500 लोग मराठी बोलते हैं, ठीक है, 4,500 लोग क्या करते हैं, पंजाबी बोलते हैं। इसके बाद आप देखोगे साढ़े सात हज़ार लोग क्या हैं, हिंदी बोलते हैं। छः हज़ार लोग इंग्लिश यहाँ बोलते हैं। दो हज़ार लोग तमिल बोलते हैं और उर्दू जो है वो साढ़े तीन हज़ार लोग बोलते हैं। इन सबको जोड़ देंगे तो हमारा कुल संख्या पता चल जाएगी। ज़ीरो ज़ीरो बीस का ज़ीरो हासिल आया दो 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 चार चार और आठ आठ और सात पंद्रह पंद्रह और जो आपका छः कितना हो गया, पंद्रह और छः हो गया जाके इक्कीस इक्कीस और पाँच छब्बीस हज़ार। तो इसका आंसर क्या हो गया बेटा, छब्बीस हज़ार। तो यहाँ पर नीचे आपका आंसर क्या हो जाएगा, छब्बीस हज़ार आंसर हो जाएगा। इसके बाद बोला गया हमें कलेक्ट करना है डाटा अपने स्कूल के बच्चों का, ठीक है, उनकी मदर टंग क्या है इसको रिप्रेजेंट करना है। तो जैसे मान लो आपके स्कूल में हिंदी बोलने वाले बच्चों की संख्या हमने मान ली कितनी है, हिंदी बोलने वाले बच्चों की संख्या पचास है, ठीक है। और मान लिया इंग्लिश बोलने वाले संख्या कितनी है बच्चों की, तो वो आपकी बीस हो गई। और उर्दू बोलने वाले की कितनी हो गई, मान लो दस हो गई। तो इस तरीके से आप लिख लोगे, डाटा कलेक्ट कर लोगे। इसके बाद यहाँ लिख दोगे हिंदी, यहाँ पर लिखना हिंदी, नीचे यहाँ इंग्लिश लिख देना। आपके क्लास के बच्चों से पहले आप डाटा कलेक्ट करोगे उसके बाद बनाना, ठीक है। और यहाँ उर्दू मन हो तो आप इसी को देख के बना लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ दस हो जाएगा, यहाँ बीस हो जाएगा, यहाँ तीस हो जाएगा, यहाँ चालीस हो जाएगा और यहाँ पर पचास हो जाएगा। ये पचास, ये दस, ये तीस, ये बीस, ठीक है। तो हिंदी बोलने वाले बच्चों की संख्या है पचास, इंग्लिश बोलने वाले बच्चों की संख्या है बीस और उर्दू बोलने वाले बच्चों की संख्या है दस। तो ऐसे बार ग्राफ क्या कर दोगे आप, बना दोगे, ठीक है। तो आगे आपकी कार्यपत्रिका ये वाली क्या है, यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।